हाँ जी, जय जिनेंद्र। दोस्तों, मार्केट में एक न्यू वायरस आ चुका है जो मेरे अकॉर्डिंग Corona Virus से भी ज़्यादा डेंजरस है। ये जो नया वायरस है ये सारे स्टूडेंट्स को, सारे यंगस्टर्स को बड़ी तेज़ी से इन्फेक्ट कर रहा है, राइट। स्टूडेंट्स के एम्बिशंस, स्टूडेंट्स का फ्यूचर, आने वाले एग्जाम्स सब खतरे में है इस नए वायरस की वजह से। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं लूडो वायरस की। मेरे साथ क्या हुआ पहले मैं वो बताता हूं। लॉकडाउन से पहले मेरा एक छोटा सा WhatsApp Group था जिसमें मेरे कुछ कज़न्स थे, कुछ फ्रेंड्स थे और हम डेली बेसिस पर 15 टू 20 मिनट्स क्वालिटी टाइम स्पेंड करते थे उस ग्रुप में। जब लॉकडाउन हुआ तो मुझे लगा कि अब तो सारे फ्री हो गए हैं बिल्कुल, तो हम लोग और ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे उस ग्रुप में। और ऐसा हुआ भी, 2-3 दिन तो चला, लेकिन फिर इस लूडो वायरस ने हमारे ग्रुप को इन्फेक्ट करना शुरू किया। किसी ने मैसेज किया कि I want to play ludo with you, नीचे कोड था, और धीरे धीरे करके ग्रुप के सारे मेंबर्स उस लूडो वायरस से इन्फेक्टेड हो गए। और हम लोग जो सोच रहे थे कि रिलेशंस को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, ज़्यादा टाइम देंगे एक दूसरे को, एक दूसरे का दुख सुख पूछेंगे, क्योंकि सारे अपने घर में लॉक्ड हैं, तो एक दूसरे से बात करेंगे। पता चला कि ये लूडो वायरस आने के बाद तो हमारी बातचीत आपस में बिल्कुल बंद हो गई। लगभग सारे ही मेंबर्स इस लूडो वायरस से इन्फेक्ट हो गए। किसी से भी पूछो क्या कर रहा है, लूडो खेल रहा हूँ। कुछ दिन पहले रात को लगभग 1 बजे मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज आया। मैंने मैसेज चेक किया क्योंकि मैं रात को ही आजकल रिकॉर्डिंग्स कर रहा हूँ, डे में तो पॉसिबल नहीं हो पा रही है, सारे घर में है। तो मैंने व्हाट्सएप पर मैसेज चेक किया, देखा किसी ने मुझे किसी अननोन WhatsApp Group में ऐड कर लिया। अब मैं उस ग्रुप से एग्जिट मारने ही वाला था कि किसी ने उस ग्रुप पर भी सेम वायरस डाल दिया, I want to play ludo with you. नीचे कोड था कि ये कोड से आप ज्वाइन कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिए। मुझे लगा कि हो सकता है कोई नोन है, उसने ग्रुप बनाया हो, मुझे ऐड किया हो, और नोन होगा तभी तो ये इनविटेशन भेजा है वायरस का। तो मैंने पूछ लिया कि do we know each other. मैंने जब प्रोफाइल देखा तो किसी लेडी की पिक थी, मैरिड लग रही थी, सिंदूर था। तो मैंने पूछा do we know each other. सामने से जवाब आया नहीं, नो।
तो मैंने पूछा, do you know any other person in this group? दोबारा जवाब आया नो। तो मैंने कहा ऐसे ही किसी को भी अननोन पर्सन को आप इनवाइट कर रहे हैं टू प्ले लूडो? तो सामने से जवाब आया और मैं पढ़कर हैरान रह गया। बोली जब मेरी शादी की गई तब मैं अपने हस्बैंड को नहीं जानती थी, मेरे पेरेंट्स ने बिल्कुल अननोन पर्सन से मेरी शादी करवाई और मैं उसके साथ पिछले तीन साल से बिना जान पहचान हुए भी शादी शादी खेल रही हूं। तो लूडो खेलने के लिए जान पहचान की क्या जरूरत है? रात को एक बजे। तो बोली बाकी सब छोड़ो, लूडो खेलनी है। मैं कहा नहीं भैया, I have work, I am doing my work. तो मैंने वैसे ही लिख दिया पोलाइटली कि सम अदर डे। चलिए जी, बात खत्म हो गई। फिर जी दो दिन बाद दोबारा रात को तीन बजे व्हाट्सएप पर मैसेज आया और उस वक्त मैं अपने रूम में सो रहा था अपनी वाइफ के साथ, अपने किड के साथ, राइट, मेरी डॉटर के साथ। तो मैंने मोबाइल को उठाने की कोशिश करी, उससे पहले मेरी वाइफ ने मोबाइल उठा लिया। अब मैं सरप्राइज था, मैंने कहा अभी तक जाग रही हो तुम? तो मेरी वाइफ ने क्या कहा कि सरप्राइज्ड हो या फिर शॉक्ड हो या फिर अफ्रेड हो। मैं कहा कैसी बात कर रही हो यार, तुम्हारे से क्यों मैं अफ्रेड हूँगा? तुम कोई चुड़ैल हो, भूतनी हो, डायन हो जो मैं तुमसे डरूंगा? बोली हूं तो नहीं, लेकिन जो मैं सोच रही हूं वही मैसेज है, तो पता नहीं मैं क्या क्या बनूंगी। मैं कहा कैसी बात कर रही हो, क्या हो गया? क्या अभी कुछ दिन पहले किसी अननोन लेडी से रात को बात कर रहे थे कि हाँ किसी और दिन लूडो खेलोगे, आप अपने रूम में रिकॉर्डिंग्स करते हो या ये लूडो लूडो खेलते हो रात को? मैं कहा मैंने मना किया था उसे कि मुझे नहीं खेलना, मुझे काम करना है, ठीक है, अननोन थी, मुझे नहीं पता कौन थी। तो मैं कहा चलो चेक तो करो किसका मैसेज आया। अब जब मैसेज चेक किया व्हाट्सएप के ऊपर तो किसी लड़की का ही मैसेज था। डीपी पिक पर एक सुंदर सी लड़की थी, स्वीट लड़की थी, ठीक है। मैसेज खोला तो अगेन वही ludo virus, I want to play ludo with you. अब मेरी वाइफ एक बार मोबाइल की तरफ देख रही और एक बार मेरी तरफ। मैं कहा अब मुझे डरने की जरूरत है, पता नहीं क्या बनने वाली है ये, अब मुझे डरने की जरूरत है। मैं कहा मैं नहीं जानता कौन है ये।
तो मेरी वाइफ कहती है अच्छा आप किसी को नहीं जानते, बाकी आपको जानते हैं। रात को एक बजे मैसेज करते हैं लूडो खेलने के लिए, रात को तीन बजे मैसेज करते हैं लूडो खेलने के लिए, पर आप किसी को नहीं जानते। मैं कहा रियल में मैं नहीं जानता, आप पूछो इससे कौन है ये। तो मेरी वाइफ ने मेरे मोबाइल से मैसेज किया, डू आई नो यू? तो सामने से रिप्लाई आया, yes sir, I am one of the follower of your YouTube channel. तो मतलब स्टूडेंट थी। तो मेरी वाइफ ने फिर दोबारा से पूछा कि ये करेक्ट टाइम है आपके अकॉर्डिंग में व्हाट्सएप करने का किसी टीचर को? तो फिर सामने से मैसेज आया कि सर मुझे लगा इस वक्त तो सिर्फ आप ही जाग रहे होंगे, तो इसलिए आपको मैसेज कर दिया, अगर फ्री हो तो लूडो खेलते हैं। अब कमाल की बात देखिए कि मैं उस पर्सन से, उस लेडी से पहले कभी इंटरेक्ट भी नहीं किया था मैंने। तो मेरी वाइफ मेरी तरफ देख रही कि अच्छा आप इनको ये भी पता है कि आप इस वक्त फ्री होते हो, जाग रहे होते हो, और आप कह रहे हो कि आप जानते भी नहीं से। मैं कभी मैं वीडियोस अपलोड करता हूँ रात को, तो हो सकता है अंदाज़ा लगाया हो कि मैं जाग रहा हूँ। कुल मिलाकर मेरी वाइफ ने मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया, मोबाइल अपने पास ही रख लिया, राइट। मैं कहा, बड़ा खतरनाक वायरस है यार ये तो। घर में रहकर कोरोना वायरस से तो बचा जा सकता है, लेकिन इस वायरस ने तो मेरे बेडरूम में घुसकर तबाही मचा दी। दोस्तों, ये जो लूडो लूडो चल रहा है और जितने भी स्टूडेंट्स, जितने भी यंगस्टर्स इसमें अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, उनको मैं एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा कि ये फालतू लोगों के काम है, उन लोगों के काम है जिनकी लाइफ में कुछ नहीं है, जिनके कोई एम्बिशंस नहीं है, जिनके कोई एम्स नहीं है, जिनके कोई टारगेट्स नहीं है, राइट। स्टूडेंट्स को इन चीज़ों पर टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर आप अपनी लाइफ बनाना चाहते हो, अगर आपके लाइफ में कुछ एम्स है, कुछ टारगेट्स है, तो ये आपके लिए नहीं है, राइट। खाली लोगों का काम है जिनके पास कोई काम नहीं है, जिनके रिलेशंस खोखले हैं, जो अपने ही घर में रहकर सबसे अलग रहना चाहते हैं क्योंकि वो बाकी सबके साथ मिल नहीं पा रहे। इस टाइम पर जब हमें मौका मिला है, हमें अपने रिलेशन स्ट्रॉन्ग करने चाहिए, हमें अपने घर वालों को टाइम देना चाहिए, हमें अपनी स्टडीज़ को टाइम देना चाहिए, हमें अपनी हेल्थ को टाइम देना चाहिए। लेकिन एक्चुअल में हम कर क्या रहे हैं? इस लूडो वायरस की वजह से हम अपने रिलेशंस को इग्नोर कर रहे हैं, हम अपनी हेल्थ को इग्नोर कर रहे हैं, हम अपनी स्टडीज़ को इग्नोर कर रहे हैं।
ये जो गेम है ये बेसिकली गेम नहीं, ये एक वायरस है जो धीरे धीरे करके आपकी प्रीशियस टाइम को किल कर रहा है, आपके एम्बिशंस को, आपके टारगेट्स को किल कर रहा है, और इस चीज का पछतावा आपको बाद में होगा, राइट। बाकी देखिए, मैं तो सिर्फ इतनी सी बात कहूँगा कि लाइफ आपकी है, समझना आपको है, लाइफ में किस चीज़ का आगाज़ करना है वो आपको देखना है, अंजाम आपको भुगतना है। जैसा करोगे वैसा ही आगे रिजल्ट मिलेगा। तो एग्जाम्स क्लियर करने हैं या लूडो वायरस से अपने आप को इन्फेक्ट करना है, आपकी मर्जी। हमारा काम आप तक सही इंफॉर्मेशन पहुंचाना होता है। अगर आप रास्ते से भटक रहे हो तो दोबारा से रास्ता दिखाना होता है। मैं अपनी ये ड्यूटी मानता हूं तो यही ड्यूटी को मैं निभा रहा हूं, राइट। बाकी आपकी मर्जी है कि आपको इस वायरस से इन्फेक्ट होना है या इससे अपने आप को बचा के रखना है। जय जिनेंद्र।